Hello friends, good morning. Welcome to my channel ALLJoB Notification. So friends, as you know, RRB PO pre it is over now. So now you have to focus your mains, ठीक है। सो आपके पास हार्डली वन मंथ है, ठीक है। जिनका भी आरआरबी क्लरिकल है वो लोग साथ साथ में प्री के मॉक भी दीजिए, लेकिन मेंस का भी करते रहिए कंटेंट। चाहे आप डीआई मेंस की डीआई स्टार्ट कीजिए और मेंस की पजल, मिसलिनियस क्वेश्चन, क्योंकि सेक्शन वाइज आपको करना पड़ेगा फ्रेंड्स, तभी होगा, क्योंकि आपको करंट अफेयर भी करना है छः मंथ का कंप्लीट, ठीक है। सो आप क्या कीजिए, अभी अगस्त चल रहा है, इसका तो आपको डेली करना ही करना है, ठीक है। डेली कीजिए और डेली रिवीजन भी कीजिए अगस्त का, क्विज़ वगैरह अटैम्प्ट कीजिए, ठीक है। बाकी फिर उसके बाद जुलाई, जून, फिर मई, अप्रैल, ऐसे ऐसे करके अप्रैल से लेकर मतलब अप्रैल तक चार मंथ का तो आपका जीए ऐसा टिप्स पे होना चाहिए, मतलब कि आपको अच्छे से डिटेल में न्यूज़ पढ़नी है, क्योंकि आपको पता है बैंकिंग पेपर है, अब डिटेल न्यूज़ ज़्यादा आती है as compare to one liner. Okay, so आप लोग स्टडी आईक्यू को फॉलो कर सकते हैं अगर आपने उनका कोर्स परचेज़ किया, अगर नहीं है तो आप कपिल कटवाल सर या फिर आशीष गौतम सर, वो भी अच्छा पढ़ाते हैं, उनसे कर लीजिए, ठीक है। बाकी मंथ मंथ वाइज कीजिए और मंथ वाइज रिवीजन भी आपको करना है, ठीक है। कम टाइम है लेकिन आप लोग अच्छे से कर सकते हो अगर अच्छे से प्लान करोगे, ओके। और बाकी फ्रेंड्स आज आपको करना है RRB PO MAINS, जो मेमोरी बेस्ड पेपर है ना फ्रेंड्स लास्ट ईयर का, ये क्यों मैं कह रही हूँ आपको, ये आप करोगे मेंस का मौका आपको देना है। ये आपको ओली बोर्ड के मॉक टेस्ट अगर आपने परचेज़ किया वहाँ पे मिल जाएगा, या फिर आपने कोई और जो भी परचेज़ किया वहाँ पे ऑब्वियसली प्रीवियस ईयर का मेमोरी बेस्ड मेंस का ज़रूर होगा, उसे अटैम्प्ट कीजिए आज, ठीक है। उसे अटैम्प्ट कीजिए अच्छे से, क्योंकि यहाँ पे फ्रेंड्स सेक्शनल टाइम नहीं होता और यहीं पे बच्चे गड़बड़ कर देते हैं, क्योंकि सेक्शनल कट ऑफ भी जाती है और ओवरऑल भी। सो, आपको अपना टाइम खुद सेट करना है कि आपको किस सेक्शन को कितना टाइम देना है, ओके। जैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं, पहले जीए को कर लीजिए या कंप्यूटर को कर लीजिए, ठीक है। कंप्यूटर के चालीस क्वेश्चन है लेकिन बीस मार्क्स का होगा, मतलब हाफ मार्क्स का एक क्वेश्चन। सो ऐसे कर सकते हो आप, पहले कंप्यूटर करना है तो कंप्यूटर कर लो, फिर उसके बाद जीए एंड then आपकी जो इंग्लिश या फिर हिंदी जो भी आप लोग चूज़ करोगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। हिंदी चूज़ करना बिल्कुल सोच समझ के करना फ्रेंड्स, क्योंकि हिंदी जो है ना वो ऐसे ही नहीं आती सिंपल सी कि आप सोचोगे कि यस हिंदी हम कर लेंगे। अगर आपका टच है उसमें या आप मॉक टेस्ट लगाइए, अभी आपको लगता है कि आपका स्कोर आप अच्छा कर जाओगे तो कीजिए, नहीं तो आप इंग्लिश कर सकते हो कंटिन्यू उसमें, ठीक है।
और बाकी सोच समझ के हिंदी चूज़ करना फ्रेंड्स, मैं इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि एक बार आ, मतलब बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे करते हैं कि हिंदी चूज़ कर लेते हैं और वो अनटच होते हैं काफ़ी टाइम से हिंदी में, ठीक है। और वहाँ पे कई बार पैराग्राफ इतने आर सी ऐसे आ जाते हैं कि आपको वो पढ़ के भी समझ नहीं आते उनके क्वेश्चन क्या हैं। और इंग्लिश में आपको थोड़ा इतने टाइम से आप इंग्लिश दे रहे हो, इंग्लिश के आ, पेपर जैसे I B P S P O pre, S B I P O pre, ठीक है, I B P S clerical pre, यहाँ सब में इंग्लिश होती है, S B I clerical pre, so आपका इंग्लिश में फ़्लो अच्छा होता है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि इंग्लिश बहुत ही पुअर है तो आप लोग आ, सोच सकते हैं हिंदी का, बाकी आपकी चॉइस है जो आप लोग अटैम्प्ट करना चाहें, ओके। लेकिन मेमोरी बेस्ड पेपर ज़रूर लगाइए, यहाँ से आपको आइडिया होगा फ्रेंड्स कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं पेपर में, क्या लेवल था पिछले साल का और आपका क्या स्कोर है और आप लोग कहाँ स्टैंड करते हैं, कौन से सेक्शन पे आपको वर्क करने की ज़रूरत है। अभी आ, मैं जानती हूँ कि जीए में आप लोग इतना अच्छा नहीं कर पाओगे, लेकिन फिर भी आप लोग ज़रूर मतलब जीए करना अटैम्प्ट पिछले साल का भी ज़रूर करना, क्योंकि वहाँ पे कुछ क्वेश्चन हैं जो कि आपको मतलब इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। क्योंकि जनरल अवेयरनेस बैंकिंग के भी आते हैं क्वेश्चन, ठीक है। सो उसे अटैम्प्ट ज़रूर कीजिए। आज का आपका टारगेट है ये, मेमोरी बेस ज़रूर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या है मेमोरी बेस नहीं करते हैं और फिर वो सीधा ही डायरेक्ट और और मॉक स्टार्ट कर देते हैं। पहले पेपर का लेवल तो देखिए कि क्या था, ठीक है, और आप कहाँ स्टैंड करते हैं, कहाँ पे आपको वर्क करने की ज़रूरत है। कंप्यूटर के लिए आप सचिन अरोड़ा सर हैं यूट्यूब पे, वहाँ पे उनको फॉलो कर सकते हैं। बाकी पीडीएफ आपको बहुत मिल जाएगी, अड्डा टू फोर सेवन की है या बाकी भी हैं साइट्स, वहाँ पे जाके आप लोग क्विज़ अटैम्प्ट कर सकते हैं, ओके। बाकी मैं इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको पोस्ट करते रहूँगी कंप्यूटर के, अगर आपको चाहिए तो मैं करते रहूँगी, ठीक है, डेली। और बाकी जीए पे भी फोकस कीजिए और सेक्शनल वाइज हर टॉपिक पे आपको मतलब करना है, हर सेक्शन आपको अच्छा करना है अपना, क्योंकि अब ऐसा नहीं है कि एक सेक्शन आपका अच्छा है तो आप लोग कर जाओगे, नहीं। आपको मैथ्स के लिए मैथ्स के लिए अभी मैं कह रही हूँ, या तो आप हर्षल अग्रवाल सर अभी मेंस का स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, उनका उनको फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पे बहुत कंटेंट मिल जाएगा आपको, या फिर वेतरन करके एक सर है उनसे, या फिर आशीष अरोड़ा सर, उनसे आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। सो ये ये टीचर्स हैं जहाँ से आप लोग कंटेंट अपना रेडी कर सकते हो, मतलब प्रिपरेशन कर सकते हो मेंस की, क्योंकि अभी से कीजिए, रिज़ल्ट का वेट मत कीजिए। जिनके भी फिफ्टी या फिफ्टी से अबव है मार्क्स, मतलब अटेम्प्ट, और वो लोग तैयारी कर लीजिए। और जिनके इससे बिलो हैं मतलब फोर्टी फाइव तक हैं, तो फिर अगर आपका कैटेगरी है तो हो सकता है, लेकिन बाकी यही है कि खुद को आपको पता होगा कि आपका हो सकता है सिलेक्शन कि नहीं। लेकिन अगर आप अभी भी डाउटफुल हैं कि मेरा सिलेक्शन, मेरा प्री होगा क्लियर कि नहीं, तो फिर भी आपको अभी मैं सजेस्ट करूँगी कि मेंस की प्रिपरेशन कीजिए। अगर बाई चांस बाई चांस अगर ना हो ऐसा, लेकिन अगर RRB PO प्री आपका क्लियर नहीं होता है तो ये आपकी जो प्रिपरेशन है ना फ्रेंड्स मेंस की, ये आपको फर्दर एग्जाम में सिलेक्शन दिलवा देगी। आरआरबी क्लरिकल में आपको बहुत ही ईजी हो जाएगा। So don't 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 do that. If you are thinking that I will not clear so I will not prepare for mains, no, ये गलती मत करना। अगर आपका आपने पेपर दिए हैं, अब आपको मेंस की प्रिपरेशन कर देनी है, साथ साथ में आपको क्लरिकल के मॉक्स भी देने हैं। कितना टाइम लगता है, ठीक है, फोर्टी फाइव मिनट्स का वो, और वहाँ पे वैसे भी स्पीड और एक्यूरेसी आपकी वर्क करेगी क्योंकि वहाँ पे लेवल फ्रेंड्स डाउन रहेगा RRB PO से। सो अच्छे से मॉक टेस्ट लगाइए, मॉडरेट लेवल के भी और ईजी लेवल के भी लगाइए, ठीक है। बाकी जिस सेक्शन में आपको लग रहा है जहाँ कहाँ पे कमी है आपकी, कहाँ क्यों कम मार्क्स आ रहे हैं, उसको एनालाइज कीजिए अच्छे से और इसका मेंस का मौका ज़रूर दीजिए। सो आप लोग बताना फिर आपका स्कोर क्या क्या आया, ठीक है, फिर देखते हैं और उसको फिर अच्छे से एनालाइज भी करना है आपको। आज बताऊँ क्या करना है, जैसे मॉक देते हो तो जैसे मानो आज आपने मॉक दिया तो इसका कंप्यूटर, जीके और इंग्लिश, ये तीन सेक्शन आपने आज एनालाइज करने हैं। फिर नेक्स्ट डे रीजनिंग को दीजिए और उससे नेक्स्ट डे मैथ्स को। तो इस टाइप से आप करोगे तो आपको बर्डन भी नहीं लगेगा और तीन दिन में मैक्सिमम थ्री डेज़ फ्रेंड, इससे ज़्यादा नहीं लगते, ठीक है। ज़्यादा लग रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा चार दिन रख दो, लेकिन अच्छे से एनालाइज करना है। ये नहीं कि मॉक दे दिया और बस उड़ता उड़ता देखा और एनालाइज भी ऐसी किया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप, आपके नंबर ऑफ़ मॉक्स यहाँ पे मैटर नहीं करेगा, यहाँ पे आप कितना अच्छे से एनालाइज कर रहे हो वो आपको पता लगेगा। और मॉक ज़रूर अटैम्प्ट कीजिएगा फ्रेंड्स मेंस के, क्योंकि क्या होता है ना, प्री के रिज़ल्ट के बाद दस या बीस दिन रहेंगे, ठीक है, और फिर आपको जी ए जी ए पे आप फोकस करोगे, तो ऐसी गलती नहीं करनी है, ठीक है। अभी से मॉक लगाई लगाइए, क्योंकि मॉक लगाओगे तो आपको पता लगेगा कि आपको कौन सा क्वेश्चन सिलेक्शन करना है, कौन सा स्किप करना है। ये आपको मॉक से ही पता लगेगा कि आपको कौन से क्वेश्चन पहले करने हैं, कौन से बाद में करने हैं, कौन से स्किप करने वाले हैं, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जो काफ़ी टाइम टेकिंग होंगे। सो आपको ये नहीं है कि सारा पेपर ही सॉल्व करना है, नो, यहाँ पे स्मार्ट स्ट्रेटेजी आपको अप्लाई करनी है। तो ये आपकी मॉक से ही डेवलप होगी। Okay, so bye bye, take care and do subscribe and अपने अपने स्कोर ज़रूर मेंशन कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। So have a nice day and bye bye, take care.